अगर दुनिया सोच रही है कि 41 किलोमीटर लंबी और 10 किलोमीटर चौडी गाजा पट्टी में ही जंग चल रही है तो ये बहुत बड़ा भ्रम है अब पूरे मिडल इस से लेकर पश्चिमी एशिया तक भयंकर बारुदी दुमा के शुरू हो चुके है इसराइल गाजा से लेकर लेबनान तक और लेबनान से लेकर सीरिया तक 6 फ्रंट पर जंग करने का दावा कर रहा है जब कि हमास, हिजबुला और अब इरान दावा कर रहे हैं कि उनके लड़ाके इसराइल से तब तक जंग करेंगे जब तक कि इसराइल का वजूद खत्म नहीं हो जाता यहुदी देश इसराइल से नफरत का आलम ये हो चुका है कि अब इसराइल पर 400 से ज़्यादा आत्पंगाती हमले करने की तैयारी अकेले इरान ही कर रहा है इरान ऐसा क्यों कर रहा है? इसे ज़रा समझ लीजिए इरान के दावों के मताबिक इस्लामिक रिवलुशनरी कार्ड कॉप्स के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावी को इसराइल ने सीरिया में मार डाला है दावों के मताबिक मुसावी को हवाई हमले में इसराइल ने मारा है इधर मिडल इस्ट से जुड़े जानकारों के मताबिक इरान के ब्रिगेडिय जनरल सेद रजी मुसावा के मारे जाने से पूरे मिडल इस्ट और पश्चिमेशा में बहुत बड़ी जंग शुरू होने वाली है ब्रिगेडिय जनरल की मौत इरान का बारूदी बदला इरान के राष्ट्रपती इबराहीम रईसी ने साफ कहा कि सीरिया में हवाई हमले में ब्रिगेडिय जनरल रजी मुसावी को मारने के लिए इसराइल को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी इरानी राष्ट्रपती ने साव कहा बिना कोई शक के ये कारवाई क्षेतर में कबजा करने वाले जायोनी शासन यानि इसराइल की हताशा, असहायता और अक्षम दाका एक और संकेत है इरानी कमांडर सेद रजी मुसावा की सीरिया में हत्या के बाल पूरे इरान में जबर्दस आख्रोश है इरान की विदेश मंतरी ने इसराइल को तबाह करने तक की धमकी दे दी है मुसावी की हत्या को लेकर इरान में जगा जगा प्रदर्शन हो रहा है इस्राइली स्ट्राइक से बढ़के एरान ने अब बदले की योजना बनाई है उधर इस्राइली रक्षामंत्री गैलेंट ने भी इस बात को स्विकार किया है कि गाजा में चल रहे युद्ध के बीच इस्राइल पर साथ अलग-अलग थेट्रों में हमले जारी है अलाकि उन्होंने छे फ्रंट पर जोरदार परटबार का दावा भी किया है अब सवाल उठता है आगिर इस्राइल ने सीरिया में घुसकर इरानी कमांडर ब्रिगेडिया जनरल सेद रजी मुसावी को क्यो मार डाला आईए कुछ और खास जानकारी भी आपसे साजा करते हैं दरसल ब्रिगेडिया जनरल साइद रजी मुसावी की मौत से इरान बुरी तरह से बौखला गया ये पूरी टीटेल देखे इस वक्त आपके सामने मौजूद है इरान ने धंकी दी कि इसरेल के अंत की उल्टी जो गिनती है वो अब शुरू हो चुकी है साथ ही साथ हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे सिरिया के उत्री पूर्वी दमश्क में आई आर जी सी के ब्रिगेडिया जनरल रजी मौसवी को मारा गया और इरानी मीडिया की खबर यहांपर क्या कहती है इरानी मीडिया की खबरों के मुताबिक बिरगेडिय जनरल मुसावी दोपर दो बजे तक इरानी दूतावास में मौझूत थे दूतावास दोपर करीब एक बज़े घर में धमाका होता है और बगीचे में जाकर लाश गर जाती है जी हाँ दोपर दो बज़ तीन बज़े का वो वक्त था जब ब्रिगेडिया जनरल मुसावी घर पहुंचे घर पहुंचने के बाद ठीक उसी वक्त एरानी दावों के मताबिक इसरेल की तीन मिसाईलों ने ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी के घर को कुछ इस तरह स तो देखा उसके मताबक अब आपको बता रहे हैं इसरेली मिसाईलों का धमाका इतना जूरदार था इतना जबरदस और खौफनाक था कि ब्रिगेडिया जनरल साइदरजी मुसावी का शब जो है वो घर से उचल कर कुछ इस तरह से बगीचे में जागिरा सोचकर ही रॉंक बताया ये भी जा रहा है कि मुसावी इरानी सेना के कमांडर कासिम सुलेमानी के सहीोगी थे यानि की सहीोगी यहाँ पर बताये गए जिने अमेरिका ने साल 2020 में मार गिराया था ये वो साल था साल 2020 लेकिन जबकि इस्रेली इस्राइल का जो दावा है वो है इस्लामिक दरजी मुसावी सिरिया में एरान के सेन अबियानों को कौडिनेट कर रहे थे यानि जिनका जिक रिस वक्त हम यहाँ पर कर रहे हैं हिजबुला को हतियास सप्लाई कर रहे थे और हमास की भी पूरी-पूरी मदद कर रहे थे इस्रेल का भी ये दावा है कि मुसावी लगात लगातर इस्रेल पर हिजबुला से हमल यहाँ पर कर वा रहे थे वे तुर तबीई पासुख इन जनात खुद इस रो दर वागए दर शरायत मुनासिब दर जमान मुनासिब हत्मान खौहत दो कुछ दावों के मताबिक एरान ने अपने कमांडर मुसावी के हत्या का बदला लेने के लिए इसरायल के خلاब एक खतरनाख प्लैन बनाया है इरान ने फिदाईन हमलों से इसरायल को दहलाने की योजना बनाई है इसके लिए अफगान लड़ाकों की भरती कर रहा है सुत्रों के मताबिक अफगान लड़ाके इसराइल पर आत्मगाती हमले करेंगे गाजा जंग और सीरिया में इसराइली स्ट्राइक से बढ़के इरान का प्लान दुनिया भर में इसराइली ठिकानों को निशाना बनाने का है इरान इसराइल में आत्मगाती हमले कर सकता है इसके लिए उसने खतरनाक प्लाइनिंग की है सूत्रों के मताबिक जनरल हामेद अब्दुलाही के नेट रुत्वों में इरान के इसलामिक रिबॉलुशनरी गार्ड कॉप्स आरपार की जंग की तैयारी कर रहे हैं सूत्रों के दावों के मताबिक IRGS के कुद्स फोर्स की यूनिट 400 इसराइली ठिकानों को चिन्हित कर चुकी है जहां पर आत्मगाती हमले की योजना है इसके लिए अफगान लड़ाकों की बकायदा भरती भी जारी है अपने समर्थक समुहों के खिलाफ इसराइल और अमेरिकी स्ट्राइक से बौख्राए इरान ने अक्रमक रुख अक्तियार कर लिया है साल 2020 में इरान के टॉप कमांडर कासिम सुलिमानी को अमेरिका ने इसी तरह से हवाई हमले में मार डाला था ठीक उसी तरह से इसराइल ने ब्रिगेडिया जनरल मोसावी को मार डाला है इरान के विदेश मंत्री ने इसराइल की उल्टी गिंती का दावा करना शुरू कर दिया है प्रिगेडिय जन्रल सेद रजी मुसावी की शाहदत पर मैं इरान और सीरिया दोनों देशों के प्रती अपनी आर्दिक सम्वेदना व्यक्त करता हूँ इस सम्मान्निय शहीद ने आतंकवादियों के खिलाफ इरान और क्षेत्र की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए बना रखी हो लेकिन इसराइल के पी-ए-म नेतनियाहू को भी मानना पड़ा कि गाजा युद्ध में इसराइली सैनिक काफी संख्या में मारे गए हैं जो हालात को और बत्तर बना रहे हैं ये हालात अब मिडल एस से लेकर पश्चिमी एशिया तक खराब हो चुके हैं क्योंकि हूथी और इरान समर्थित कताईब हिजबुला लड़ाकों ने विजराइल और अमेरिकी सेन अड़ों पर एक साथ हमले शुरू कर दिये हैं पहले आप ये जान लीजिये कि हूथी और इरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरिका पर कहां कहां हमला किया है अमेरिका ने ये तो नहीं बताया कि एरान समर्थित लड़ाकों ने अमेरीकी सेना पर कब हमला किया था लेकिन ये जरूर बताया कि उत्तरी एराक में मौजूद अमेरिका के एरबिल एर बेस पर ड्रोन से हमला किया था अमेरिकी रक्षासचीब लॉइड आस्टिन के मुताबिक इराक में अमेरिका सेनिकों पर ये हमला इरान समर्थित कताईब हिजबुला के लड़ाकों के इस हमले में वैसे तो कई अमेरिकी सेनिक घायल हुए लेकिन तीन सेनिक बेहत दंफिर रूप से घायल है इराक में कताईब हिजबुला के हमलों से अमेरिका बौखला गया है Middle East से लेकर पश्चिप एशिया तक इस्राइल और अमेरिकी सेन्य ठिकानों पर हो रहे हमले साबित कर रहे हैं कि इरान रूस की शेह पर अब जंग में खुल कर पूदने लगा है हो थी चुन-चुनकर समंदर में इसराइल और अमेरिकी जहाजों और टेंकरों पर हमले कर रहा है यही वज़ा है कि अब अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला के लडाकों पर ऐसा भीशन हमला किया है जिसकी वज़ा पश्चिब एशिया में जंग तेज होने के दावे किये जाने लगी है हम आपको बताते हैं कि अमेरिका ने इरान के कताईब हिजबुला लडाकों पर जोरदार एर स्ट्राइक की है ज़रा देखे कैसे अमेरिकी रक्षा सचीव लॉयड आस्टिन के मुताबिक अमेरिकी सेना ने इरान समर्थिक कताईब हिजबुला पर भीशन हवाई हमले किये है कताईब हिजबुला पर अमेरिका ने ये हमले इराक और सीरिया में किये है सोंबार यानि 25 दिसंबर को अमेरिकी सेना ने कताईब हिजबुला पर हमला किया था लड़ाकों विमानों और मिसाइलों से इरान समर्थित कताईब हिजबुला लड़ाकों के तीन ठिकानों को अमेरिकी हमले में तबाह करने का दावा किया गया है खबर के मताबिक अमेरिकी सेनिकों के खायल होने के बाद राश्ट्रपती जो बाइडन ने इरान समर्थित मिलीशा समूहों के खिलाफ जवाबी कारवाई का आदेश दिया था जिसके बाद ये हमले किये गए अमेरिकी सेनिकों ने इराक में कताई विजगुला और कई समूहों की ओर से इस्तमाल की जाने वाली तीन ठिकानों पर हमले किये ये सटीव हमले इराक और सीरिया में अमेरिकी अधिकारियों के खिलाफ इरानी प्रायोजित मिलीशा हमलों का जवाब है कताई विजबुला सरीखे समूहों ने आर्बिल एरबेस पर हमला किया था इसराइल और अमेरिका इस वक्त मिडल इस्ट और पश्चिमी एशिया में डबल युद्ध से जूज रहे हैं बी-म नेतनियाहू को लग रहा था कि हमास युद्ध विराम इसराइल की शर्तों पर जरूर करेगा लेकिन अब खबर आ रही है कि हमास के टॉप कमांडर्स ने साब दावा कर दिया है कि हमास सीसवायर नहीं करेगा और नहीं कोई समझोता वो आखिरी दम तक जंग करेगा गाजा पट्टी में इस वक्तरी गाजा से ज्यादा भीशन जंग दक्षनी गाजा में चल रही है हालात ये हो गए हैं कि इसराइल और हमास की जंग थमने की एक और उम्मीद को बड़ा जटका लगा है 24 दिसंबर को इसराइली मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि हमास और इसलामिक जिहाद आतंकी संगठनों ने इजिप्ट या कहें मिस्र के उस प्रस्ताव को ठुकरा दिया है जिसमें कहा गया था कि अगर ये दोनों संगठन गाजा की हुकूमत किसी तीसी ताकत को सौब देते हैं तो इसराइल पर्मनेंट सीज़ फायर कर देगा लेकिन हमास के टॉप कमांडर्स ने इस प्रस्ताव को पूरी तरह से खारिश कर दिया है हम आपको हमास नेता यहिया सिन्वार का वो दावा दिखाने जा रहे हैं जिसमें इसराइल सेना को भारी दुपसान का दावा किया गया हमास के कसाई का दावा मार दिये 1500 इसराइली सैनिक इसराइल की मीडिया रिपोर्ट के मुताविक हमास के टॉप नेता और कमांडर यहिया सिन्वार ने दावा भी किया हमास की सिन्-चाखा अलकसं ब्रिगेड ने 5000 से अदिक इसराइली सैनिकों को निशाना बनाया और उन में से करीब 500 इस्राइली सेनिकों को मार डाला है हालागि ऐसा कोई आंकड़ा इस्राइल की ओर से जारी नहीं किया गया है हमास नेता सिन्वार ने इस्राइली सेन्य उपकरणों को नश्ट करने की संख्या के बारे में भी पढ़ा चड़ा कर दावा करते हुए कहा कि हमास ने 750 इस्राइली सेन्य वाहनों को तबाह कर दिया है सिन्वार ने इसराइल का जिक्र करते हुए कहा कि उसके कब्जे को मान लेने की शर्टों पर कभी समझाता नहीं होगा और नहीं हमास कभी सरंडर करेगा दूसरी तरफ इसराइल के प्रधान मंतरी बेंजामिन नितनियाहू ने गाजा का दोरा किया है और साफ शब्दों में कहा कि हम फिर साफ कर देना चाहते हैं कि अजराइली सेना इस जंक को तक तक बंद नहीं करेगी जब तक भो गाजा में मौजूद हर अदनकी संगतन का कवसा खट नहीं कर देगी अमस शुखकती शूब ननसी बाइदन, अनी मारीख अमदता है इतना चाहते हैं अजराइली के भीशन हमलों से गाजा लगबग तबा हो चुका है जरा देखिए, पलस्तिनी किस हालात में पहुट चुक है इसराइल के ऑपरेशन स्वार्ड आफ आईरन के तहट इसराइल ने सबसे ज़्यादा भीशन हमले उत्तरी गाजा में किये हैं साल 2023 में गाजा पट्टी में हुए इसराइली हमलों में अब तक एक लाग से ज़्यादा इमारतें गाजा में तबाह हो चुकी है उत्तरी गाजा की लगबग 11 लाक के आबादी में से 85 फीसदी फलिस्तीनी हमास समर थक भाग चुके हैं ज्यादा तर फलिस्तीनी उत्तरी गाजा से दक्षिनी गाजा की तरफ भागे हैं इसराइल की IDF का दावा है कि उसने 7 अक्टूबर से अब तक 22,000 से अधिक टार्गेट्स पर हमला किया है और उन्हें तबाह कर दिया है 80 दिनों से ज्यादा की जंग में इसराइल ने हमास के हर उस ठिकाने को तबाह किया है जहां से हमास या तो हमला कर रहा था या फिर उसके लड़ाके च्छिपे हुए थे अमेरिकी मेडिया की रिपोर्ट के मताबिक इसराइल ने दक्षनी गाजा में भयानक बंबारी शुरू कर दी है दक्षनी गाजा में इसराइली वायू सेना 907 किलो के सैक्रो बं गिरा रही है एक्सपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिका ने भी किसी देश के रियाईशी इलाके में इतने बम नहीं गिराए है कुल मिलाकर हमास, हिजबुला, कूथी और इरान इसराइल के लिए नासूर बनते जा रहे हैं अब देखना होगा इरान अपने कमांडर की मौक का बदला कैसे लेगा